तो आज हम बनाने वाले हैं एक बड़ा सा secret room. आपका ये सवाल हो सकता है कि आखिरकार secret room ही क्यों, कोई बड़ा सा घर क्यों नहीं? हम्म, बात तो सही है, लेकिन बड़ा सा घर बनाने के लिए ही पहले हमें बनाना पड़ेगा एक बड़ा सा secret room, जहां पर रखे जाएंगे बहुत सारे चेस्टर्स। एक बात और, हम इसे बनाने वाले हैं अंडरग्राउंड, यानी कि जमीन के अंदर जमीन की खुदाई करके, इसलिए इसे करने में और भी ज्यादा मजा आने वाला है।
Yeah, boy.
सो गाइज, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी है तो आपको मालूम ही होगा कि हमें एंडिंग टाइम पे एक छोटा सा गांव मिला था, लेकिन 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 फिलहाल मैं उस गांव से काफी दूर निकल चुका हूं, क्योंकि वो गांव काफी छोटा था जो कि मुझे शूट नहीं कर रहा था यार। फिलहाल के लिए मैं इन जंगलों में घूम रहा हूं। अरे अरे ये क्या है? हो गया, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है ये कुत्ता है? हेलो, ओ ओ my God, ये सच में कुत्ता है जो कि मुझे काट रहा है और मुझे इससे बचकर कहीं दूर भागना पड़ेगा, वरना ये मुझे काट खाएगा। वैसे मैं इसे मारना नहीं चाहता, इसलिए मैं इससे दूर भाग रहा हूं। खैर, मैं उस कुत्ते से तो बच गया, लेकिन मुझे तलाशना होगा एक अच्छा सा गांव। वो देखो सामने कुछ हमें दिखाई दे रहा है, वो कुछ अजीब सा लग रहा है। चलो चलकर देखते हैं। अरे ये तो छोटा सा वोल्केनो है, लेकिन एक सेकेंड, यहां पर एक छोटा सा बॉक्स, I mean ये छोटा सा एक चेस्ट रखा हुआ है, लेकिन ध्यान से, क्योंकि ये लावा के बीच में रखा हुआ है, हो सकता है हम इसमें गिर जाएं, और ये भी हो सकता है कि इसके अंदर काफी कीमती सामान रखा हो, क्योंकि ये लावा के बीचों बीच रखा है। अरे वाह, क्या बात है, इसमें तो बहुत कुछ है जो कि मेरी औकात से बाहर है। वाटर बकेट, बहुत सारे डायमंड, सोने की तलवार, अरे वाह, सोने के जूते। मैं ये सब ले लेता हूं क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते। मुझे तो अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि आखिरकार मुझे इतना सब कुछ इतनी आसानी से मिल गया। ऊपर देखो, वहां पर कुछ तो है जो कि सोने जैसा लग रहा है, तो मुझे उसके लिए ऊपर जाना पड़ेगा आराम से, कहीं मैं इस लावा में ना गिर जाऊं। आराम से, थोड़ा आराम से, बस थोड़ा और, मैं बस पहुंच गया। मुझे कुछ इधर प्लैंक्स लगाना पड़ेगा, लेकिन ध्यान रहे कि मैं नीचे ना गिर जाऊं। ओके, तो मैं इसे तोड़कर देख लेता हूं, मुझे इससे क्या ही मिलेगा। ये क्या बकवास है, मुझे इससे कुछ मिला क्यों नहीं? इतना रिस्क लेने के बावजूद भी मुझे कोई फायदा नहीं हुआ, आ, लेकिन जितना मिला वो भी काफी है। अब मुझे आराम से नीचे उतरना पड़ेगा, आ, थोड़ा आराम से, अगर मैं नीचे गिरा तो सारा सामान भी चला जाएगा। चलो शुक्र है हम सही सलामत नीचे आ गए हैं। खैर अब हमें तलाशना पड़ेगा अपना एक अच्छा सा गांव। चलो चलते हैं, काफी थक गया हूँ और गांव अभी तक मिला नहीं है, लेकिन अब और चलने का मन भी तो नहीं कर रहा। अरे ये देखो, यहाँ पर मुझे बहुत सारा पंपकिन मिल रहा है, ये हमारे आगे खेती करने के काम आएगा, तो मैं इन सभी को ले लेता हूँ।
2,000 years later.
अरे वो देखो, दूर दराज में हमें कुछ दिखाई दे रहा है। क्या ये कोई गांव जैसा लग रहा है? अरे वाह, हमारी पहली तलाश पूरी हो चुकी है, ये कोई गांव ही है। तो चलो चलकर देखते हैं, लेकिन मुझे ध्यान से नीचे उतरना पड़ेगा। अगर मैं गिरा तो मुझे खुद भी नहीं पता कि मैं दोबारा कहां स्पॉन होऊंगा और मेरा सारा सामान भी चला जाएगा, और जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता हूं। आराम से, थोड़ा आराम से, थोड़ा और, आ, मुझे आराम से नीचे उतरना पड़ेगा यार। ओके सो फाइनली हम नीचे आ चुके हैं और वो रहा हमारा सामने गांव। ये गांव उस वाले गांव से काफी ज्यादा बड़ा और काफी सुंदर है। आपको कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके बताइए।
मैं नहीं बताऊंगा।
अब हमें बस एक ऐसी जगह की तलाश है जहां पर हम अपना secret room बना सकते हैं, लेकिन उससे पहले मैं इस गांव के छोटे से घर में देख लेता हूं, क्या पता मुझे भी यहां पर कुछ मिल जाए। अरे वाह क्या बात है, इसमें बहुत सारे सेब मिले हैं। इसका मतलब यह हो सकता है कि हमें इस गांव में और भी बहुत कुछ मिल सकता है, लेकिन फिलहाल के लिए मेरे पास स्टोरेज नहीं है तो मैं यहाँ पे इसे रहने देता हूँ। वैसे आप देख सकते हैं कि इस गांव के लोग काफी मेहनती हैं, कितनी मेहनत से अपनी फसल उगा रहे हैं। चलिए हम इससे कुछ बातें करते हैं। आपने अपने खेत में क्या लगाया है?
मैं नहीं बताऊंगा।
अच्छा ठीक है, तो क्या आप ये बता सकते हैं कि क्या आपने mr thuda का चैनल सब्सक्राइब किया है? अरे वाह, और क्या आपने इस वाले वीडियो को लाइक किया है? हाँ, अरे वाह क्या बात है, इसने तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी किया। क्या आपने किया है?
नहीं।
इतना विशाल पेड़, ओ my God. आओ जरा देखते हैं। आ, सच में ये तो बहुत विशाल पेड़ है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है ये जो एरिया है ये बहुत ही सही है, क्योंकि हमारे राइट में गांव है और सामने नदी और लेफ्ट में बड़ा सा घना जंगल है, तो हमें लकड़ियां लाने के लिए कहीं दूर नहीं जाना पड़ेगा, यानी कि ये हमारे लिए परफेक्ट लोकेशन बन चुकी है। तो अब बारी है secret room बनाने की, तो चलो जल्दी से अब हम अपना secret room बनाते हैं। तो सबसे पहले यहां पर हमें जमीन में एक बड़ा सा गड्ढा खोदना पड़ेगा और गड्ढा खोदने के लिए हमें चाहिए होगा फावड़ा, पिकेक्स और टॉर्च लाइट, जो कि हमें वोल्केनो के पास काफी सारा सामान मिल चुका था। आ, वैसे मुझे खुदाई करने में काफी मजा आता है। मुझे काफी गहराई तक खोदना पड़ेगा क्योंकि मैं सोच रहा हूं क्यों ना क्यों ना मैं इसे टू फ्लोर का बनाऊं और ये हमारा बहुत बड़ा एक स्टोर रूम होने वाला है। वैसे हमें यहाँ पर काफी कोयला भी मिल रहा है जो कि हमें खाना पकाने और टॉर्च लाइट बनाने और भी काफी चीजों में मदद करने वाला है। वैसे हमने काफी नीचे तक इसे खुदाई कर दी है, लेकिन मुझे अभी भी नहीं रुकना है क्योंकि बहुत कुछ करना बाकी है मेरे दोस्त। उफ, काफी अंधेरा सा लग रहा है यार, तो मुझे टॉर्च जला लेनी चाहिए। हम्म, तो अब सही लग रहा है। अब आप लोग मुझे बताओ कि ये कैसा लग रहा है। मैंने कुछ ज्यादा ही बड़ा तो नहीं कर दिया ना? वैसे ये ग्राउंड फ्लोर है और ये ऊपर का फ्लोर है और हमें जाना पड़ेगा लकड़ियां लाने के लिए, तो मुझे यहां से बाहर निकलना पड़ेगा। ये पेड़ इतना विशाल है कि इस पेड़ की लकड़ियां से ही हमारा सारा काम हो जाएगा, लेकिन मुश्किल काम तो ये है कि इसे काटना। ये मेरी वाट लगा देगा अगर मैं इतनी सारी लकड़ियां काटने बैठा था, लेकिन काटना तो पड़ेगा ना। सबसे पहले मैं इस पेड़ के ऊपर चढ़ जाता हूँ। ओके, तो मुझे ऊपर चढ़ने के लिए कुछ इस तरह से ब्लॉक्स लगाने पड़ेंगे।
2,000 Years later.
इस पेड़ को काटते काटते शाम हो चुकी है, लेकिन अभी भी पूरा नहीं कटा है। लेकिन फिलहाल के लिए इतना काफी है और अंधेरा भी हो रहा है तो मुझे जाना चाहिए। ओके गाइस, तो अब अगली सुबह हो गई है, अब हमें चलना पड़ेगा secret room की तरफ। अ, लेकिन ये क्या है, नीचे जाने का ब्लॉक कौन सा था यार? शायद यही होगा। अरे नहीं, ओ शिट, बाल बाल बच गया। ओह पर ये क्या है, ये मुझे काट भी रहा है। अब मुझे इसे मारना पड़ेगा वरना ये मुझे को मार देगा। फिलहाल के लिए तो मेरे पास काफी ज्यादा सामान हो चुका है, तो मुझे कुछ चेस्टर्स बना लेने चाहिए। उसके लिए मेरे को क्राफ्टिंग टेबल पर रखना पड़ेगा एक प्लैंक्स, मतलब कुछ इस तरह से प्लैंक्स मुझे रखने हैं। और ये बन चुका है हमारा चेस्टर। ओके, तो इस चेस्टर को हम लेकर चलते हैं ऊपर वाले फ्लोर पे, वहां पे हम इसे रखेंगे। ओके ओके, तो आराम से चढ़ना भाई मेरे, नीचे मत गिर जाना। ओके आराम से आराम से आराम से, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओके हाँ, ये जगह सही रहेगा। और मैं इस चेस्टर पर अपना सारा सामान रख देता हूँ ताकि मेरे पास कुछ खाली जगह या स्पेस बच जाए जिससे मैं बाकी का सामान रख सकूँ। आ, वैसे मैंने नीचे जाने के लिए यहाँ पे लगा दी है सीढ़ियाँ, जिससे हम आसानी से ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो अब हम नीचे वाले फ्लोर पे लगा देते हैं प्लैंक्स ही प्लैंक, ताकि ये दिखने में थोड़ा सा अच्छा सा लगे। ओके, तो मुझे प्लैंक्स लगाना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। ओके, और भाई साहब मेरे को बहुत ज़्यादा प्लैंक्स यहाँ पे लगाने पड़ेंगे, मेरे को लग रहा है कि बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। आ, फिर भी मेरे को लगाना तो है ही, क्योंकि मैं ऐसे तो छोड़ने वाला नहीं हूँ। ओके तो okay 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 perfect, मैंने यहाँ पे सारे नीचे प्लैंक्स लगा दिए हैं, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है दिखने में। लेकिन मैं यहाँ पर कुछ पिलर्स भी लगा देता हूँ, वरना ये कुछ अजीब सा दिखेगा हवा में लटकता हो, जो कि बेकार सा लग रहा है। तो जेन्युइन दिखाने के लिए मुझे यहाँ पे कुछ पिलर्स लगाने पड़ेंगे, यानी कि चारों को चारों यहाँ पे मैं पिलर्स लगा देता हूँ जल्दी से। ओके सो फाइनली मैंने यहाँ पर पिलर्स भी लगा दिए हैं। तो अब बारी है चेस्टर के रखने के लिए उसकी जगह बनाने की। तो उसके जगह बनाने के लिए हमें इन पत्थरों को कुछ इस तरीके से तोड़ना पड़ेगा। ओके, ये कैसी आवाज़ आ रही है? ये क्या, ये इसमें वैसा ही काटने वाला कीड़ा जीव निकल रहा है इससे, जो कि मुझे मारना पड़ेगा वरना ये मुझे मार देगा। भाई साहब ये क्या हो रहा है? ओ शिट, और भी निकलते जा रहे हैं, जिसका सामना करना मेरे बस के बाहर होता जा रहा है। तो मुझे यहाँ से जल्दी से बाहर की ओर भागना पड़ेगा वरना ये मुझे मार ही डालेंगे। सो गाइस, मुझे बहुत ही दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि उन सभी जीवों के चक्कर में जो पता नहीं क्या थे वो, उन सभी ने मेरी काफ़ी मेहनत बर्बाद कर दी। इसलिए मुझे दोबारा से और लकड़ियां काट कर सभी प्लैंक्स लगानी पड़ी। तो चलो अब मैं आपको अपना secret room दिखाता हूँ। तो ये है हमारा secret room, लेकिन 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 यहाँ पर कुछ तो कमी है। हाँ, यहाँ पर मुझे बनाना पड़ेगा सीक्रेट डोर्स। तो उसके लिए मुझे यहाँ पर सबसे पहले बंद करना पड़ेगा इसे ब्लॉक्स लगाकर। ओके, ओके ओके सो ये ठीक है। और यहाँ पर मुझे थोड़ा सा खोदना भी पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर हमें लगानी पड़ेगी स्टिकी पिस्टन ताकि ये आराम से लग सके। अब यहाँ पर रखते हैं स्टिकी पिस्टन। ओके एक दो तीन, तीन काफी हैं। ओके वैसे इसे काम में लेने के लिए हमें इस्तेमाल करना पड़ेगा यहाँ पर रेड स्टोन जो कि वायर का काम करती है। और यहाँ पर हमें आराम से रेड स्टोन लगाना पड़ेगा, यहाँ पे किसी भी तरीके का कट नहीं होना चाहिए, फिर ये परफेक्टली वर्क नहीं करेगा। और यहाँ पर हम लगा देते हैं एक लीवर ताकि ये उसे चला सके, यानी कि जिसे हम स्विच भी कह सकते हैं। देखते हैं ये कितने अच्छे से काम करता है। ओके तो ओ, ओके ये काफी अच्छे से काम भी कर रहा है, वाओ। और नीचे जाने के बाद तो बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रही है बाहर से, लेकिन मुझे यहाँ पे इसे हाइड करना पड़ेगा, तो कुछ इस तरीके से मुझे इसे कवर करना पड़ेगा। यहाँ पे हम लगाते हैं कुछ ग्रास, आ, कुछ इस तरीके से मुझे कवर कर देना चाहिए ताकि किसी को ये ना पता चले कि यहाँ पे secret room है और secret room का दरवाजे के स्विच यहाँ पे आ, मुझे अच्छे से यहाँ पे कवर करना पड़ेगा। ओके ओके यहाँ पर भी मैं ठीक से आराम से लगा देता हूँ। ओके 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 बहुत बढ़िया ग्रास लगा दिया यहाँ पे, यस बहुत बढ़िया। ओ शिट, सामने से एक क्रीपर आ रहा है जो कि अगर मेरे पास आया तो वो आते ही फट जाएगा, इसके लिए मेरे को दूर जाना पड़ेगा, वरना अगर यहाँ पे फट गया तो मेरा सारा का सारा किया धरा है बेकार कर देगा। आ, ओके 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 भाई इससे मेरे को बचना पड़ेगा। ओके सो फाइनली ये फट चुका है। कुछ इस तरीके से वहां पर अगर ब्लास्ट होता तो भाई मेरी वाट लग जाती, मेरी मेहनत बर्बाद हो जाती। ओके तो चलो अब मैं फाइनली आपको दिखाता हूं अपना secret room. सो ये है हमारा secret room जहां पर रखे हैं पूरे के पूरे तीस चेस्टर। फिलहाल के लिए तो आप देख सकते हैं कितना ही शानदार यहाँ पे इसका नजारा है और नीचे हमारी बेड पड़ी हुई है और इसी के साथ जो भी जितने भी चेस्टर्स हैं यहाँ पे वो सारे के सारे खाली हैं, क्योंकि ये हमारा एक बेसिकली स्टोर रूम बन चुका है। जो भी चीजें हमारे हाथ लगेंगे हम यहाँ पे इसे स्टोर कर सकते हैं और जो भी चीजें हमें रास्ते में मिली थी, कलेक्ट करी थी, वो भी हमने इन सभी में अलग अलग करके रख दिए हैं। और गाँव को भी मैंने जब एक्सप्लोर करा था तो वहां पर भी हमें काफी सारी चीजें मिली थी, उन सभी को मैंने यहाँ पे स्टोर कर दिया है। बेसिकली हम इसे कह सकते हैं एक छोटा सा स्टोर रूम, वैसे छोटा नहीं काफी बड़ा है। तो अब आप लोग मुझे बता सकते हैं कि आप अगली वीडियो में क्या बनता हुआ देखना चाहते हैं और ये हमारा छोटा सा स्टोर रूम आपको कैसा लगा ये कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलना।